सुबह के करीब साढ़े छः बजे मेरी घरेलू सहायिका शारदा ठंड में ठिठुरती हुई एक पतली सी पुरानी शॉल लपेटे घर के भीतर दाखिल हुई। चाहे बारिश का महीना हो या चिलचिलाती धूप, तपती गर्मी हो या फिर करकराती ठंड, मौसम चाहे जो हो, शारदा वक्त की बड़ी पाबंद है। वह हर दिन अपने समय पर आ जाती है। ऐसा नहीं है कि इन आठ सालों में उसने कभी छुट्टी न ली हो, लेकिन जब भी नहीं आना होता है वह पहले ही बता देती है या फिर जब कभी भी अचानक किसी कारणवश नहीं आ पाती है तो किसी न किसी के जरिए खबर अवश्य भिजवा देती है। उसकी यही बात और औरों से उसे खास बनाती है। मेरे लिए शारदा केवल मेरी घरेलू सहायिका ही नहीं है, बल्कि वह मेरे घर का एक हिस्सा भी बन गई है। वह मेरे लिए मेरे परिवार की एक सदस्य है। माँ जी यानी मेरी सासू माँ या घर के किसी भी अन्य सदस्य का इससे कोई वास्ता नहीं। माँ जी के लिए तो शारदा केवल एक ऐसी सहायिका है जो हमसे रुपए लेती है और बदले में हमें अपनी सेवाएं देती हैं। इससे अधिक कुछ भी नहीं है। शारदा के भीतर आते ही मैं बोली, शारदा पहले गर्मा गर्म चाय पी ले, फिर काम शुरू करना। मेरा इतना कहना था कि शारदा गठरी बनकर उकरू बैठ गई और अपने दोनों हथेलियों को रगड़ती हुई बोली, हाँ दीदी, पहले गर्मा गर्म चाय दे दीजिए। जाड़ा तो बहुत ही बढ़ गया है, हाथ पैर जमने जमने लगा है। दो घूंट गर्म चाय अंदर जाएगी तभी शरीर में जान आएगी। मैंने मुस्कुराते हुए गर्म चाय के साथ गर्म गर्म भजिए भी के प्लेट भी उसकी ओर बढ़ा दिए। प्लेट हाथ में लेती हुई वह बोली, एक आप ही हो दीदी जो हमारा ख्याल रखती हो। बाकी के घरों में तो एक कप चाय देने में ही उनकी नानी याद आ जाती है, भजिए कहाँ से खिलाएंगे। शारदा की बातें सुन हॉल में बैठी माला फेरती माँ जी अपने चश्मे के अंदर से घूर कर शारदा की ओर देखने लगी। यह देखकर शारदा फटाफट एक के बाद एक भजिए मुंह में डालने लगी। इस वजह से उसके मुंह भी जल गए, यह स्पष्ट पता चल रहा था। उसके बाद झट से चाय पीकर वह वहां से खिसक गई और मैं नजरें झुकाए किचन के काम में व्यस्त हो गई। दो दिनों बाद मुझे अपनी पति और बेटे के संग मायके एक पारिवारिक आयोजन में जाना था, लेकिन ठंड अपनी तेवर दिखाते हुए नजरें तरेरने लगा था और मैं इस दुविधा में थी कि इस कड़ाके की ठंड में ठंड में मैं माँ जी को एक सप्ताह के लिए घर पर अकेले छोड़कर कैसे जा पाऊंगी, क्योंकि पिछले कुछ सालों से ठंड की वजह से उनके हाथ पैर में सूजन आने की शिकायत होने लगी थी। लेकिन जब माँ जी को यह बात पता चली तो वो बोली, चली जाओ, वैसे भी तुम्हारा कहीं जाना बहुत कम ही होता है और फिर यही मौका होता है जब सभी लोग से मेल मिलाप हो जाता है। रही बात हमारी तो हम अपना ध्यान रख लेंगे। माँ जी से हरी झंडी मिलते ही मैंने जाने की तैयारी शुरू कर दी। जाने से पूर्व मैंने शारदा को हिदायत दे दी कि वे मेरे पीछे घर और माँ जी का पूरा ख्याल रखे। यदि कोई परेशानी हो या माँ जी की सेहत में थोड़ी बहुत भी ऊंच नीच हो तो वह फौरन हमें फ़ोन कर खबर करे, हम अगले ही दिन लौट आएंगे। माँ जी से आज्ञा लेकर हम सब परिवार मेरे पीहर पहुंच गए।
एक सप्ताह के उपरांत जब हम घर लौटे तो जो दृश्य मेरी नज़रों के ने देखा उसे देख की देखने की कल्पना शायद मेरी आंखों ने कभी भी न की थी। मैंने देखा माँ जी सोफे पर लगभग लेटी हुई है और शारदा उनके पैर की मालिश कर रही है। यह देख मैं तेज कदमों से उनकी ओर बढ़ी और उनके करीब पहुंचकर बोली, क्या हुआ, सब ठीक तो है माँ जी, आपकी तबीयत तो ठीक है? मुझे इस तरह घबराया हुआ देखकर माँ जी बोली, अरे सब ठीक है, तुझे मुझे कुछ नहीं हुआ है, अब मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। जाड़े की वजह से हाथ पैर में सूजन आ गई थी और पूरे शरीर में दर्द भी भर गया था। मेरी हालत तो बड़ी ख़राब हो गई थी, बिस्तर से हिलना भी मुश्किल था, लेकिन शारदा ने सब संभाल लिया। उसके हाथों से गर्म तेल की मालिश और सिकाई से अब आराम है। यह सुनते ही मैंने कहा, तो आपने हमें फ़ोन क्यों नहीं किया? कई बार फ़ोन लगाने की कोशिश की पर तुमने तुम में से किसी का भी फ़ोन नहीं लग रहा था। लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, माँ जी ने बड़े शांत भाव से कहा। तभी शारदा बोली, हाँ दीदी, माँ जी बिल्कुल ठीक हैं, आप चिंता ना करें, आप जाकर हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आप सभी के लिए चाय बना कर लाती हूँ, आप लोग सफ़र से थक गए होंगे। इतना कहकर शारदा हम सभी के लिए चाय बनाने चली गई। तभी माँ जी ने बताया कि किस तरह शारदा पिछले चार दिनों से अपने घर नहीं जाकर उनकी सेवा में लगी हुई है और उन्हें एक पल के लिए भी उन्हें अकेला नहीं छोड़ा है। आज माँ जी की आंखों में शारदा के प्रति वह प्यार और सम्मान दिखाई दे रहा था जो मैं हमेशा से देखना चाहती थी। माँ जी और शारदा के रिश्ते में वह गर्माहट भी दिखाई दे रही थी जो करकराती ठंड अपने संग ले आई थी। अब माँ जी यह भी समझ चुकी थी कि कुछ सेवाएं ऐसी होती हैं जिन्हें हम रुपए देकर प्राप्त नहीं कर सकते। दोस्तों, आपको यह कहानी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।